Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मल्टीपल रिक्रूटमेंट्स की बात कर लेते हैं फॉर फ्रेशर्स, जिसमें आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाओगे। पे आपकी सिक्सटी के यानी सिक्सटी थाउजेंड के प्लस ही है। तो वीडियो कंप्लीट देख लेना, जिससे सारी डिटेल आपको मिल जाए। का, काफ़ी कमी से आपको ऐसी रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। तो बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट है। तीन टाइप का नोटिफिकेशन है, तीनों को कवर कर लेते हैं। पहले कवर करते हैं फ्रेशर्स के लिए जो है। तो जो पहली पोस्ट है, पोस्ट किसी में एक है, किसी में दो है, किसी में ज़्यादा भी है, तो कंप्लीट देख लेना वीडियो। तो पहली जो पोस्ट है वो आपकी प्रोग्राम मैनेजर की यहाँ पर पोस्ट रखी गई है। नंबर ऑफ पोजीशन एक है, जो ओपन है, सभी कैटेगरी के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे। क्वालिफिकेशन क्या मांगी, देखो मास्टर्स करो अपने psychology में तो अप्लाई कर सकते हो, एम एस डब्ल्यू किया है तो भी अप्लाई कर सकते हो, Public Health में मास्टर्स करा है you are eligible, journalism and mass communication करा है अप्लाई कर सकते हो, एम बी ए करा है अप्लाई कर सकते हो, बी टेक किया है अप्लाई कर सकते हो। बट इसमें से कोई भी डिग्री आपके पास है लेकिन उसमें आपकी सिक्सटी परसेंट होना कंपलसरी है, ठीक है। एक्सपीरियंस आपसे कुछ भी नहीं मांगा गया है, तो आप फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। थर्टी फाइव ईयर आपकी मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए, यानी कि थर्टी फाइव से ऊपर एज है तो फिल नहीं कर पाओगे। जो पर मंथ पे है वो आपको सिक्सटी थाउजेंड यानी साठ हज़ार पर मंथ मिलेगी फ्रेशर्स को साइकोलॉजिस्ट के लिए या फिर प्रोग्राम मैनेजर के लिए। तो बहुत अच्छी सैलरी आपकी है इसमें। जॉब का ड्यूरेशन सिक्स मंथ का रहेगा और बाकी वो आपकी सेटिस्फैक्टरी परफॉर्मेंस के बाद एक्सटेंड हो जाता है वन ईयर और टू ईयर के लिए। काम क्या करना है आपको, आपको कंट्रीब्यूटिंग करनी है एक्टिविटीज़ ऑफ इन्हेंसिंग जो आपका जो मेंटल हेल्थ जो ऐप है या फिर प्लेटफॉर्म है उनको आपको उनको आपको इन्हेंस करना है। वेरियस सेटिंग जो होती है एम्प्लॉयमेंट में, प्रोजेक्ट टीम के साथ आपको इसमें काम करना है। तो पहली पोस्ट आपकी कौन सी हो गई, प्रोग्राम मैनेजर की। उसके बाद अगली जो पोस्ट है वो आपकी कौन सी, वो है आपकी साइकोलॉजिस्ट की। नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है, टू, यानी कि दो पोस्ट है, वो भी ओपन है, सभी कैटेगरी के बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। आपने मास्टर्स डिग्री करी है psychology में, यानी कि M M S C in psychology, simple कोई भी स्पेशलाइजेशन हो तो, लेकिन psychology होना चाहिए, अप्लाई कर सकते हो मास्टर्स इन psychology, लेकिन सिक्सटी परसेंट होना आपका कंपलसरी है, फर्स्ट डिवीजन आपकी होनी चाहिए। एक्सपीरियंस आपसे इसमें भी कुछ नहीं मांगा है, लेकिन मैक्सिमम एज लिमिट आपकी थर्टी फाइव ईयर होनी चाहिए, उससे ऊपर अप्लाई नहीं कर पाओगे। इसमें भी सैलरी आपको साठ हज़ार यानी सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ मिलेगी, तो मास्टर्स के बेसिस पर काफ़ी अच्छी सैलरी आपको देखने को मिलेगी। और सिक्स मंथ की जॉब ड्यूरेशन, उसके बाद एक्सटेंड आपका कर जाएगा वन और टू ईयर के लिए। काम क्या करना है, इसमें भी आपको मेंटल हेल्थ के जो ऐप है या फिर जो कंटेंट है या फिर जो प्लेटफॉर्म है उनको आपको क्या है, उनको आपको इन्हेंस करना है, वही आपके इसमें काम यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इसके ऊपर ही आपसे क्वेश्चनिंग की जाएगी किसमें, इंटरव्यू के लिए। ये जो साइकोलॉजिस्ट और प्रोग्राम मैनेजर की जॉब है कहाँ से आई है आपकी, निमहेंस से आई है आपकी, बेंगलुरु से। अप्लाई करवाओगे ऑल इंडिया में। कौन सा प्रोजेक्ट है, बात कर लेते हैं। प्रोजेक्ट आपका digital psychological intervention for mental health care, जो आपके माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च लैब इसको कॉलेब कर रही है I I T triple I T Bengaluru से। देखो अभी काफ़ी Vacancy आने वाली है क्योंकि मेंटल हेल्थ की जो इंटरवेंशन है, डिजिटल ऐप है psychology के, वो काफ़ी बन रहे हैं, तो काफ़ी अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिल जाएगी मल्टीपल पोस्ट पे। और इसकी लास्ट डेट कब है उसकी बात कर लेते हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है। बाकी अभी और में भी देखेंगे कौन कौन सी Vacancy है। नोटिफिकेशन आपको 9 फरवरी को आ गया था, तो अगर आप एलिजिबल हैं, आपकी, आप फुलफिलिंग करते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया, तो आप अप्लाई सेंडिंग अपना रिज्यूम सेंड कर सकते हैं और अपनी कॉपी ऑफ मार्क्स की, ठीक है, अपने मार्क्स कार्ड, और अगर मार्क्स कार्ड नहीं है तो आप अपनी डिग्री भी अप्लाई भेज सकते हैं। तो दोनों है, दोनों भेज दो, अगर दोनों में से कोई एक है तो वो भी भेज सकते हो। तो आपको एक सिंपल पीडीएफ बनाना है और इस इस ईमेल आईडी पर आपको भेज देना। जब भेजोगे किस पोस्ट के लिए भेज रहे हैं वो लिख देना। और candidate who apply should mention the notification number, और जिस पोस्ट और नोटिफिकेशन नंबर मेंशन कर देना, date, email ID, contact number, postal address अपना और एप्लीकेशन, और ठीक है सब लिख देना। और किस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हैं वो भी आप लिख देना। 9 फरवरी का आया था, आपको 14 डेज मिलेंगे फॉर्म भरने के लिए, यानी कि आपकी 23 फरवरी तक आप अपना फॉर्म जो है वो भर पाओगे। और दोनों पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हो तो अलग अलग ईमेल करना, ठीक है, अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग ईमेल करना। अब बात करते हैं अगली पोस्ट की, जिसमें आपकी इसमें भी Vacancy है काफ़ी अच्छी। तो इसमें आपकी सीनियर कंसल्टेंट साइकाइट्रिक एक लाख दस हज़ार सैलरी है, M D D N B करा हुआ आपने, लेकिन कन्नड़ लैंग्वेज आपसे इसमें मांगी है। अगली जो पोस्ट है इसमें वो है आपकी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की या फिर साइकाइट्रिक Social worker की, दो पोस्ट है, ओपन पोस्ट है। अब देखो डिफरेंस देखो, सैलरी में आपको दिखा रहा हूँ मैं। अगर आपने एम फिल करी है तो आपको सैलरी मिलेगी फोर्टी थाउजेंड पर मंथ, और अगर आपने मास्टर्स इन psychology करा है तो आपको सैलरी मिलेगी कितनी, सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे क्या डाल रखा है, पता नहीं कैसे कर रखा है इन्होंने। तो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट में चालीस हज़ार सैलरी मिलेगी, एम फिल कराओ आपने क्लिनिकल psychology में तो अप्लाई कर पाओगे, और या फिर आपने एम फिल करा है साइकेट्रिक Social worker में तो भी अप्लाई कर पाओगे। बट इनको फिल करने के लिए आपको मैंडेटरी है कि आपको कन्नड़ लैंग्वेज आनी चाहिए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट में। बाकी जो साइकोलॉजिस्ट और प्रोग्राम मैनेजर की पोस्ट बताई इससे पहले, वो आप सिंपल अगर आपको हिंदी और इंग्लिश भी आती है तो भी आप फिल कर सकते हो, ठीक है। इसमें वर्क प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा होगी क्योंकि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, आपको बहुत ज़्यादा काम इसमें करना पड़ेगा, साफ साफ लिखा हुआ है। और ये जॉब आपकी तीन साल के लिए रहेगी, उसके बाद कैंडिडेट का परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग तीन साल के बाद और भी बढ़ सकती है, और मैक्सिमम एज लिमिट चालीस साल इसका आपका रहेगा। और ट्वेंटी वन डे के अंदर अंदर अप्लाई करना है, यानी कि ला फॉर्म जो आया था आपका वो कब आया था, ट्वेंटी वन जनवरी को आपका फॉर्म आया था। तो आप पच्चीस फरवरी या चौबीस फरवरी तक अपना फॉर्म जो है भर देना। सिंपल आपको क्या करना है, आपको ईमेल करना है, जितने भी आपके रिज्यूम रेज्यूमे आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबके एक पीडीएफ बनाना और उसके बाद ईमेल कर देना इस ईमेल आईडी पर, ये ईमेल आईडी लिखी हुई है यहाँ पर, इस पर भेज देना, ठीक है। अब बात करते हैं अगली पोस्ट की, ये भी आपकी निमहैंस की तरफ से आई हुई है। ये आपकी सीनियर ऑफिसर्स ट्रेनिंग की पोस्ट है। इसमें एक पोस्ट है जो ओपन है, आपने एम फिल करी है साइकेट्रिक Social worker में या फिर क्लिनिकल psychology में तो फॉर्म फिल कर पाओगे फ्रेशर्स। अगर एम फिल नहीं की है तो आपने एम ए या फिर एम एस डब्ल्यू कराओ, psychology एम एस डब्ल्यू कराओ या फिर एम एस psychology कराओ, बट उसके साथ आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर एम फिल करिए तो फ्रेशर्स भी अप्लाई कर पाओगे। मैक्सिमम एज लिमिट चालीस साल है।
सैलरी कितनी है? पचास हज़ार पर मंथ है और आपका ड्यूरेशन सात महीने का रहेगा और जॉब आगे इंक्रीमेंट होगा नहीं होगा ऐसा कहीं लिखा है इसमें है नहीं। आपका ये नौ फरवरी को नोटिफिकेशन आ गया था तो आपको फोर्टीन डेज़ मिलेंगे फॉर्म भरने के लिए, ट्वेंटी थ्री फरवरी तक आप उसको भी भेज पाओगे। तो अपना जो आपका रिज्यूमे है, आपके कॉपीज है जितनी भी डॉक्यूमेंट्स की, उनको सबको सिंगल पीडीएफ बनाना और इस ईमेल आईडी पर भेज देना। साथ में आपका email ID, WhatsApp number, postal address सब कुछ वहाँ पर मेंशन कर देना। तो इंपॉर्टेंट रिक्रूटमेंट आपको मैंने तीनों बता दिया, बट सबसे बेस्ट मुझे लगा ये वाला आपका जो psychology की दो पोस्ट है और सिक्सटी थाउजेंड पे है ओनली फ्रेशर्स के लिए। साथ में प्रोग्राम मैनेजर की एक पोस्ट है और इसमें भी masters psychology M S W B tech वगैरह मांगा है और इसमें भी आप फ्रेशर्स अप्लाई कर पाओगे, आपको सिक्सटी थाउजेंड इसमें भी मिलेगी। तो दोनों तीनों में आप फॉर्म भर लेना अगर आपका क्वालिफिकेशन मीट करती है तो बेस्ट वैकेंसीज आपके लिए है। बाकी कोई क्वेरी होगी तो कमेंट में पूछ लेना, बाकी इंस्टाग्राम का लिंक है वहाँ पर पूछ लेना और टेलीग्राम का टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन वहाँ पूछ सकते हो। बाकी जल्द मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए थैंक यू.